इस वक्त उत्राखंड के पॉड़ी गडवाज जिले से एक बड़ी खबर सामने आ रही है जहां पॉड़ी से दिल्ली जा रही रोडवेज बस पुलिया की रेलिंग से टकरा कर नीचे को लटक गई मौके पर बस मसवार सभी यात्रियों में चीख पुकार मज गई अभी तक मिली जानकारी के अनुसार पॉड़ी से दिल्ली जा रही कोड़वार डीपो की रोडवेज बस हाथ से का सिकार हो गई बस दुगड़ा से कोड़वार की और निकली ही थी कि आमसोड के पास अनियंत्रित होकर पुलिया की रेलिंग से टकरा गई गनिमत रही कि बस पलट कर नीचे नहीं गिरी नहीं तो कोई बड़ी अन्होनी हो सकती थी बस में सवार सभी यात्री सुरक्षित हैं बताया जा रहे कि सामने से आ रहे वाहन को बचाने के चकर में चालक बस पर नियंत्रन खो बैठा और बस मलवे पर फिसल कर सीधे नीचे रेलिंग पर जाटा कराई दुरगटनागरस्त इस बस के सभी यात्रियों को दूसरी काडियों से कोड़ द्वार भेजा गया और छतिगरस्त बस को ठीक कराय जा रहा है आपको बता दें कि रोडवेज बसों के लगातार दुरगटनागरस्त होने की खबर सामने आ रही है कुछ दिन पूर्वी ही अलमुडा जिले के सल्ट चेतर में भी सराई खेत से दिल्ली जा रही बस खाई की ओर लटक गई थी बने रहे पहाड से मैदान की हर खबर के लिए देभूमी दर्सन के साथ